नमस्कार दोस्तों, कॉमिक बुक ओरिजिन वीडियो में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं god and the creator of symbiote race यानी KNULL के बारे में। तो जैसे कि हम जानते हैं कि हमें कभी ये नहीं बताया गया था कि आखिर इन सिम्बायोट्स का ओरिजिन कैसे हुआ, लेकिन ये सब दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई कॉमिक बुक सीरीज वेनम में रिवील किया गया। हालांकि अभी तक हमें बस इतना पता था कि ये सभी सिम्बायोट्स KLYNTAAR नाम के एक प्लेनेट से अर्थ पे आए थे, लेकिन इस सीरीज में KLYNTAAR को लेकर भी एक काफी इंटरेस्टिंग चीज रिवील की गई। तो चलिए करते हैं अब इस बारे में डिटेल में बात। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। KNUL मार्वल यूनिवर्स का एक एंशिएंट सुपरविलन है जो इस यूनिवर्स के क्रिएट होने से पहले ही यहाँ मौजूद था, जिसने कुछ ही पलों में सिर्फ अपनी शेडो से ही ऑल ब्लैक the नेक्रोसोर्ड जैसा खतरनाक वेपन बना दिया था। और ये ऑल ब्लैक वेपन कितना खतरनाक है वो आपको आगे इस वीडियो में पता चलेगा। KNUL यहाँ लाइट ऑफ क्रिएशन से पहले ही मौजूद था, यानी जब सेलेस्टियल्स ने इस यूनिवर्स को क्रिएट करना शुरू किया तब से वो यही है। उस वक्त यहाँ सिर्फ अंधेरा था और कुछ नहीं, और जब सेलेस्टियल्स ने यूनिवर्स को क्रिएट करना शुरू किया उसकी वजह से वो जगा। इस बात से वो बहुत गुस्सा हो जाता है। वो इस पूरी स्पेस को सिर्फ अपना समझता था और उसके हिसाब से सेलेस्टियल्स ने उसके किंगडम में इस पूरी यूनिवर्स को बनाया था। वो उनसे कहता है कि उसका किंगडम खाली नहीं है और मेरी ये एंडलेस लैंड्स तुम्हारी नहीं है जो तुम यहाँ इस यूनिवर्स को क्रिएट कर रहे हो। और इन्हीं सब बातों के बीच वो अपनी शेडो से ही एक लिविंग स्वॉर्ड बनाता है और एक सेलेस्टियल की गर्दन काट देता है। इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि KNUL कितना खतरनाक और पावरफुल है। उसने एक सेलेस्टियल को कुछ ही सेकंड्स में मौत के घाट उतार दिया था। जिसके बाद वो कहता है कि पहली बार उसने लाइट का खून टेस्ट किया है और इस क्राइम की वजह से सेलेस्टियल्स KNUL को स्पेस की और भी गहराइयों में भेज देते हैं। लेकिन सेलेस्टियल्स को नहीं पता था कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी थी, क्योंकि डार्कर स्पेस ही KNUL का घर था, वो वहां और भी पावरफुल था। जिसके बाद वो पहला सिम्बायोट बनाता है जो एक लिविंग ब्लेड है, जिसका नाम मैंने आपको इस वीडियो की शुरुआत में बताया था। इसे बनाने के लिए वो सेलेस्टियल के उस कटे हुए सर का इस्तेमाल करता है क्योंकि उसमें बहुत सी कॉस्मिक एनर्जीज थी। KNUL इन्हें बनाने के लिए फायर और सेलेस्टियल के सर से बना हुआ हैमर यूज करता है, जिससे काफी साउंड निकलता है। तभी सिम्बायोट्स की कमजोरी साउंड और फायर है, क्योंकि ये कमजोरी अनजाने में ही सही KNUL ने उन्हें बनाते वक्त ही दे दी थी। और जिस जगह पे KNUL इस स्वॉर्ड को बनाता है उस जगह को आगे चल के मार्वल यूनिवर्स में नोवेयर नाम से जाना जाएगा। नोवेयर को तो हम एम सी यू में भी काफी बार देख चुके हैं। इसके बाद KNUL सिम्बायोट्स का एक आर्मर बनाता है ताकि बचे हुए गॉड्स और उनकी क्रिएशंस को बिल्कुल खत्म करके अपने किंगडम से लाइट का नामो निशान मिटा दे। और वो काफी हद तक अपने इस अटैक में सक्सेसफुल रहता है। वो बहुत से गॉड्स को मार डालता है और KNUL ने जो ये लिविंग स्वॉर्ड बनाई थी इसको कई नाम दिए गए थे, जैसे all black, the necro sword और the God slayer. लेकिन हर किसी की तरह ही KNUL को भी एक बार हार का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद उसकी उस लिविंग स्वॉर्ड को उससे छीन लिया जाता है। लेकिन KNUL हार मानने वालों में से नहीं था। उसके बाद वो एक और वेपन की तलाश करता है और उसे लगता है कि अगर वो और दूसरे क्रिएचर से बॉन्ड बना के रहेगा तो उसे अपने आसपास की सारी जानकारी मिलती रहेगी। जिसके बाद वो सिम्बायोट्स की एक बहुत बड़ी आर्मी तैयार कर देता है। इस सिम्बायोट आर्मी का दिमाग था KNUL, मतलब ये क्रीचर्स यूनिवर्स में कहीं भी हो, जो भी देखे वो सब KNUL को भी दिखेगा और KNUL इन सभी को एक ही जगह से कंट्रोल कर सकता था, फिर चाहे वो किसी भी गैलेक्सी में हो।
KNULL अपनी इस आर्मी की वजह से काफी हद तक लाइट ऑफ क्रिएशन को कम कर देता है। एक बार सिल्वर सर्फर और KNUL के बीच भी लड़ाई होती है और इस वक्त सिल्वर सर्फर काफी वीक होता है क्योंकि उसने एक स्टार को क्रिएट किया था ताकि वो उसके कंट्रोल से एक दुनिया को बचा सके। और इसी लड़ाई में KNUL एक सिम्बायोट और सिल्वर सर्फर का बॉन्ड बना देता है, जिसे बाद में ईगो the living planet बचा लेता है। इसके बाद एक बार फिर KNUL सिल्वर सर्फर को इन्फेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन सिल्वर सर्फर ने कॉस्मोस की इतनी एनर्जी को कंट्रोल कर लिया था जिससे वो एक स्टार बनाता है जो KNUL को हराने के लिए काफी था। लेकिन जब KNUL ड्रैगन जैसे दिखने वाले सिम्बायोट को अर्थ पे कब्जा करने के लिए भेजता है तब थॉर उस ड्रैगन को हरा देता है, जिसके बाद KNUL का कनेक्शन काफी बुरी तरह से डैमेज हो जाता है और बहुत से सिम्बायोट्स का कनेक्शन KNUL से टूट जाता है और ये सिम्बायोट्स अपने नए होस्ट ढूंढने लगते हैं। और इसी दौरान इन सिम्बायोट्स को अपने होस्ट के द्वारा लाइट के बारे में पता चलता है। इन होस्ट की वजह से सिम्बायोट्स में ऑनर और नोबिलिटी जैसी फीलिंग्स आ जाती हैं, जिसे KNUL कहता है कि ये हमारे लिए इन्फेक्शन है जो हमें लाइट से मिला है और ये इन्फेक्शन ऑफ लाइट हमारे लिए एक पॉइजन है, एक वेनम है। इसके बाद सभी सिम्बायोट्स अपने क्रिएटर और गॉड KNUL के खिलाफ हो जाते हैं। वो सभी हजारों की संख्या में मिलकर एक बड़ी सी केज बना देते हैं जिसके बीच में KNUL फंस जाता है। और हमने काफी बार ये सुना था कि जिस ग्रह से सिम्बायोट्स आते हैं उस ग्रह का नाम KLYNTAAR है, जबकि असल में सिम्बायोट्स ने मिलकर जो केज बनाया था उसे KLYNTAAR कहा जाता है। उनकी भाषा में KLYNTAAR का मतलब केज है और ये सभी सिम्बायोट्स यहीं से आते हैं। मतलब ये कोई ग्रह नहीं है, ये बस बहुत से सिम्बायोट्स से मिलकर बना हुआ एक केज है जिसके बीच में है KNUL. चलिए अब बात करते हैं KNUL की पावर्स एंड एबिलिटीज के बारे में। KNUL की पावर्स और एबिलिटीज तो आप अभी तक समझ ही गए होंगे कि वो कितना पावरफुल है और उसने कितना खतरनाक वेपन सिर्फ शेडो से बना दिया था, जिसकी मदद से उसने कुछ ही पलों में एक सेलेस्टियल का सर काट दिया था। लेकिन इसके अलावा उसके पास और भी काफी पावर्स हैं। जैसा मैंने आपको इस वीडियो में पहले बताया कि KNUL एक एंशिएंट गॉड यानी प्राचीन भगवान है जिसके पास सुपर स्ट्रेंथ, इमॉर्टेलिटी और सेल्फ हीलिंग पावर्स तो है ही, साथ ही साथ वो सुपर अंबर काइनेसिस जैसी पावर्स को भी पोजेस करता है, जिसका मतलब वो लाइट और शेडो को अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर सकता है। वो डार्कनेस से वेपन और क्रिएचर्स क्रिएट कर सकता है जिसे वो लिविंग एबिस कहता है। हालांकि जैसा हमने अभी तक देखा कि सिम्बायोट्स फायर और साउंड से डरते हैं, लेकिन KNUL का एक ड्रैगन ऐसा भी था जिसमें ये वीकनेस नहीं थी। KNUL के पास शेप शिफ्टिंग एबिलिटीज, मतलब वो कोई भी शेप ले सकता है। वो एक बहुत अच्छा फाइटर भी है, जैसे हमने देखा कि उसने बहुत से गॉड्स को आसानी से मार डाला था। तो ये था सिम्बायोट किंग और गॉड KNUL का comic book origin, powers and abilities. तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना।